प्राबोडी में रमजान की सजावट गोंडवी न्यूज प्राबोडी ठाने में खूपसूरत लाइटिंग श्री नजीद मुल्ला द्वारा आयोजित सजावट रमजान मुबारक दुनिया भर के मुसल्मानों के लिए प्रतिबिम, प्राथना और उटसब का समय है ये विश्वास को मजबूत करने, शमा मांगने और जरूरत मंदों को देने का समय है और इस पवित्र महीने को मनाने का इससे अच्छा तरीका और क्या हो सकता है कि रात को खूपसूरत सजावट से रोशन किया जाए राबोजी ठाने में, श्री नजीद मुला ने रमजान मुबारक के अफसर को चिनित करने के लिए रोशनी के शांदार प्रदर्शन का आयोजन किया है सबकों को रंगीन लालतें, तिंपिमाती परी रोशनी और जटल डिजाइनों से सजाया गया है जो एक गर्म और आमंत्रित वातावरन बनाते है सुन्दर रोशनी ना केवल रमजान के उटसब की भावना को जोड़ती है बल्कि समुदाए और एक जुटता के महत्वत की याद दिलाने के रूप में भी काम करती है जैसे जैसे परिवार और दोस्त अपना उत्वास तोड़ने के लिए एकठा होते हैं जीवन सजावट एकता और आनंद की भावना पैदा करती है रोशनी के इस खूदसूरत प्रदर्शन के आयोजन में श्री नजीद मुला ने वास्तव में खुद को पार कर लिया है राबोरी खाने के हर कुने में विस्तार और रचनात मक्ता पर उनका ध्यान स्पश्ट है भव्य महराबों से लेकर छोटी चाय की रोशनी तक सजावट के हर पहली को ध्यान से सोचा जाता है ताकि एक आकरशक माहौल बनाया जा सके जैसा कि हम रमजान के इस पवित्र महीने को मनाते हैं आईए हम अपने आसपास की सुन्दर्ता की सराहना करे रवोली ठाने में श्री नजीद मुल्ला की शांदार रोशनी की सजावट रमजान की भावना और लोगों के जीवन में इसके द्वारा लाए जाने वाले आनन्द का एक वसियत नामा है पर लोगों की सावबब। झाले बिट्यूप्प्पल के लिए लाए घए है तो दो प्रोगों कारे झाले आनन्द का एका उाले वारा रहा है झाल